नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो स्टेटमेंट है वो आप कैसे निकाल सकते हैं। आसानी से निकाल सकते हैं दोस्तों, कहीं पे भी कुछ भी आपको करने की आवश्यकता नहीं है। बस एक क्लिक में आप चाहें तो छः महीने का स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो अंतिम पाँच लेन देन का भी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। मतलब आप अपनी इच्छा के अनुसार से चाहें दोस्तों जितना भी मर्जी उतना का स्टेटमेंट आप निकाल पाइएगा, ठीक है। देखिए इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को खोलना है। प्ले स्टोर को खोलने के बाद दोस्तों आपको जो है वो एस बी आई क्विक जो है वो सर्च करना है, ठीक है। और S B I quick app को इंस्टॉल कर लेना है। अब देखिए ये जो ऐप है दोस्तों वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का खुद का ऐप है और एक करोड़ से भी अधिक लोगों ने इसे डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो टेंशन लेने की आवश्यकता है नहीं मेरे भाई, ये एस बी आई का ऑफिशियल ऐप है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑलरेडी मैंने भी इंस्टॉल करके रखा हुआ है, चलिए इसे ओपन कर लेते हैं, ठीक है। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। तो कुछ सेकेंड तक एटलीस्ट आपको वेट करना है ताकि ये पेज जो है वो खुल करके आ जाए। देखिए कुछ इस प्रकार से इसका पेज भी आपको देखने को मिल जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे ना तो अकाउंट सर्विसेज का ऑप्शन देखने को मिलता है। अकाउंट सर्विसेज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप अकाउंट सर्विसेज के ऊपर क्लिक करिएगा मेरे भाई, आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है मिनी स्टेटमेंट का, ठीक है। अब मिनी स्टेटमेंट यहाँ से दो ऑप्शंस आपको देखने को मिल रहा है, एक आपका कॉल के माध्यम से, एक आपका मैसेज के माध्यम से, ठीक है। अब देखिए दोस्तों एक बात मैं आपको यहाँ पे क्लियर और करना चाहता हूँ कि अगर आपका फ़ोन के अंदर वो सिम होना चाहिए, जो सिम जो मोबाइल नंबर आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ में लिंक हो, ठीक है, तभी आप ये सर्विस का लाभ उठा सकते हो। कहने का मतलब है मेरे भाई कि आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ में लिंक नंबर जो है वो आपके मोबाइल में होना चाहिए, ठीक है। अभी आप देखो मेरा जो है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर जो मोबाइल नंबर लिंक है दोस्तों वो हमारे मोबाइल के अंदर ही है। तो यहाँ पे देखिए दो ऑप्शंस हैं, एक आपका कॉल का, एक मैसेज का, ठीक है। मैं मैसेज यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, जो मैसेज वाला आइकन देखने को मिल रहा है ना, इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। हालांकि यहाँ पे उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि छः मंथ का स्टेटमेंट भी आप निकाल सकते हैं मैसेज कर। यहाँ पे देखिए मैसेज वाला आइकन है ना, इसके ऊपर आप क्लिक करिएगा, ठीक है। तो फिलहाल मैं छोटा सा स्टेटमेंट आपको निकाल के दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे मैसेज वाला जो आइकन है इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे मैसेज का जो बॉक्स है वो खुल जाएगा। यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो मैसेज वाला नंबर होता है वो टाइप हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए ये भी आपका ऑलरेडी टाइप रहेगा, बस आपको सेंड वाला जो ऑप्शन है ना, इस सेंड वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। बस ध्यान रहे दोस्तों कि ये जो एसएमएस सेंड होगा वो आपके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का रजिस्टर मोबाइल नंबर होना चाहिए, ठीक है। मैं बात बार बार यही बात को आपको दोहरा रहा हूँ कि वही मोबाइल नंबर आपका जो एसएमएस भेजा जाना चाहिए, उसी मोबाइल नंबर से एसएमएस भेजा जाना चाहिए जो आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ में लिंक हो, ठीक है। तो मैं सेंड वाला बॉक्स के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए सेंड वाला बॉक्स के ऊपर जैसे ही मैंने क्लिक किया यहाँ पे देखिए ये मैसेज जो है वो चला जा, चला गया है, ठीक है, और रिसीव भी हो गया। और देख सकते हो फ़ौरन यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से हमें मैसेज भी आ चुका है। अब देखिए इस मैसेज के अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों मैसेज के अंदर आप देख सकते हैं मेरे भाई, यहाँ पे जो है वो अंतिम पाँच लेन देन अभी जो है वो आ चुका है। मैं रिफ्रेश यहाँ पे भी कर दिया हूँ, देखिए टाइम अभी यहाँ पे है और यहाँ पे देख सकते हैं अंतिम पाँच लेन देन आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आप आसानी से मेरे भाई अंतिम पाँच लेन देन का जो ब्यौरा है वो निकाल सकते हो S B I quick app से, ठीक है। आप चाहो तो मेरे भाई छः महीने का भी निकाल सकते हो, ठीक है। जिस प्रकार से मैंने यहाँ पे अंतिम पाँच लेन देन निकाला है उसी प्रकार से आप चाहो तो छः महीने का भी निकाल सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से ईजिली घर बैठे अपने ही फ़ोन के माध्यम से S B I quick app के माध्यम से आसानी से आप अपना जो स्टेटमेंट है वो देख सकते हैं। आशा करता हूँ मेरे भाई आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। किसी भी प्रकार का कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी मिलता हूँ दोस्तों अगले वीडियो में। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।